हेलो दोस्तों, वेलकम करता हूं आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल WAH SIMPLE में। मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार ने जनता के नाम चार संदेश दिए हैं। आइए जान लेते हैं वो चार संदेश क्या हैं। यहाँ पर पहला अपडेट की बात करें तो यहाँ पर कहा गया है कि जिनके पास राशन कार्ड नहीं है ऐसे लोगों को भी राहत मिलेगा, ऐसे लोगों को भी जो है राशन मिलेगा। किस तरह से मिलेगा आइए जान लेते हैं पूरी खबर विस्तार से। साथ में ये भी जानेंगे और चार जो बड़े यहाँ पर संदेश हैं जो माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी ने यहाँ पर प्रेस विज्ञापित में जो है कहा है लोगों से, जनता से, तो क्या है आइए जान लेते हैं पूरी खबर विस्तार से।
मुख्यमंत्री ने जनता के नाम दिया संदेश, जिन परिवारों के पास राशन कार्ड नहीं है उन्हें भी जीविका समूह के माध्यम से चिन्हित कर उनकी मदद की जाएगी। सभी लोग सचेत एवं सतर्क रहेंगे तभी स्वस्थ रहेंगे। जिन्हें संक्रमण की थोड़ी सी भी आशंका हो वे तुरंत जांच कराएं तथा अपनी ट्रेवल हिस्ट्री न छुपाएं। राशन कार्डधारी, पेंशनधारी, किसान, वृद्धजन, दिव्यांगजन, चिकित्साकर्मी, छात्र छात्रा, दिहाड़ी मजदूर, ठेला वेंडर, रिक्शा चालक तथा अन्य जरूरतमंद व्यक्तियों को हर संभव मदद कर रही है सरकार। मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार ने जनता के नाम संदेश देते हुए कहा कि कोरोना वायरस के संक्रमण के कारण पूरी मानवजाति संकट के दौर से गुजर रही है। देश में भी कोरोना वायरस संक्रमण के मामले बढ़ रहे हैं। इस महामारी की गंभीरता को देखते हुए प्रत्येक व्यक्ति का सचेत रहना नितांत आवश्यक है। सोशल डिस्टेंसिंग ही इसका एकमात्र प्रभावी उपाय है। कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए समाज के व्यापक हित में लॉकडाउन को तीन मई तक बढ़ा दिया गया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य की सरकार सभी बिहारवासियों की पूरी मदद कर रही है। बिहार के बाहर दूसरे राज्यों में फंसे लोगों के लिए हम लोग दूसरे राज्यों में समन्वय कर आवश्यक मदद उपलब्ध करा रहे हैं। राज्य के बाहर फंसे बिहार के मजदूर एवं जरूरतमंद व्यक्तियों के लिए मुख्यमंत्री राहत कोष से आपदा प्रबंधन विभाग के माध्यम से सहायता राशि के रूप में मुख्यमंत्री विशेष सहायता के अंतर्गत एक हजार रुपये प्रति व्यक्ति की दर से राशि लोगों के खाते में आंतरित की जा रही है। अब तक दस लाख ग्यारह हजार लोगों के खाते में राशि आंतरित की जा चुकी है। आपको बता दें अभी लगातार आवेदन प्राप्त हो ही रहे हैं। शीघ्र ही जांचोपरांत उन सभी के खातों में भी राशि आंतरित कर दी जाएगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि बिहार फाउंडेशन के माध्यम से भी देश में नौ राज्यों के बारह शहरों में पचास से अधिक राहत केंद्र चलाए जा रहे हैं, जहां पर लोगों को भोजन राशन सामग्री भी दी जा रही है। अभी तक सात लाख छियासठ हजार नौ सौ बीस लोग इसका लाभ उठा चुके हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि बिहार के सभी राशन कार्ड धारकों को एक एक हजार रुपए की राशि दी जा रही है। इसके अंतर्गत अब तक चौरानवे लाख पिचासी हजार कार्ड धारकों को राशि आंतरित कर दी गई है। शेष कार्ड धारकों के खाते में भी राशि जल्द ही आंतरित कर दी जाएगी। आपको बता दें, यह भी निर्णय लिया गया है कि जिन परिवारों के पास राशन कार्ड नहीं है उन्हें भी जीविका समूह के माध्यम से चिन्हित कर उनकी मदद की जाएगी। इसके लिए जीविका द्वारा ऐसे परिवारों की पहचान का कार्य प्रारंभ कर दिया गया है तथा शीघ्र ही इन परिवारों की पहचान कर उनका भी मदद किया जाएगा।
मुख्यमंत्री ने अपने संदेश में कहा कि Bihar सरकार Bihar के विभिन्न शहरों में फंसे दिहाड़ी मजदूर, ठेला वेंडरों, रिक्शा चालकों आदि के लिए डेढ़ सौ आपदा राहत केंद्र चला रही है। इनमें भोजन, आवासन एवं चिकित्सीय जांच की सुविधाएं उपलब्ध हैं। यदि जरूरत पड़ी तो इनकी संख्या भी बढ़ाई जाएगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य सरकार सभी लोगों को सहायता उपलब्ध कराने का पूरा प्रबंध कर रही है। मैं आप सभी से अनुरोध करता हूं कि आप जहां हैं वहीं रहें। यदि आपको कोई कष्ट या समस्या है तो आपदा प्रबंधन विभाग के नियंत्रण कक्ष अथवा स्थानिक आयुक्त के कार्यालय Bihar भवन नई दिल्ली के नियंत्रण कक्ष के दूरभाष के माध्यम से सूचना दें। आपकी हर संभव मदद की जाएगी। Bihar के बाहर फंसे लोग Bihar में रह रहे अपने निकट संबंधी एवं परिवार के सदस्यों के लिए परेशान न हों, हम उनका भी ध्यान रख रहे हैं। वर्तमान परिस्थिति में लॉकडाउन समाज के व्यापक हित में ही है। आप लोग यदि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन ठीक से करेंगे तो आप अपने आप को, अपने परिवार को एवं समाज को इस बड़ी विपत्ति से बचा पाएंगे। मुख्यमंत्री ने कहा कि Bihar में पल्स पोलियो अभियान के तर्ज पर कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए प्रभावित जिलों में डोर टू डोर स्क्रीनिंग की जा रही है। आप इसमें सहयोग करें और अपनी स्क्रीनिंग कराएं। जिन्हें संक्रमण की थोड़ी भी आशंका हो वे तुरंत जांच कराएं तथा अपनी ट्रेवल हिस्ट्री न छुपाएं। मुख्यमंत्री ने कहा कि कोरोना संक्रमण से निपटने में स्वास्थ्यकर्मी, पुलिसकर्मी तथा संलग्न पदाधिकारी एवं कर्मचारी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। हम सबका दायित्व है कि उनके साथ विनम्रता से पेश आएं और उनके साथ किसी प्रकार का दुर्व्यवहार न करें। मुख्यमंत्री ने लोगों से अपील करते हुए कहा कि मेरा पुनः आप सबसे अनुरोध है कि जो जहां हैं वहीं रहें, परेशान न हो, चाहे राशन कार्डधारी हो, पेंशनधारी हो, किसान हो, वृद्धजन हो, दिव्यांगजन हो, चिकित्साकर्मी हो, छात्र छात्राएं हो या दिहाड़ी मजदूर हो या ठेला वेंडर, रिक्शा चालक तथा अन्य जरूरतमंद व्यक्ति हो, सरकार द्वारा सभी को हर संभव मदद दी जा रही है। अन्य बीमारियों के इलाज की भी समुचित व्यवस्था की गई है। आप सभी लोग सचेत एवं सतर्क रहें, तभी स्वस्थ रहेंगे। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सबके सहयोग से हम सब इस महामारी पर विजय प्राप्त करने में सफल होंगे।